हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल mystery classes पर। और आज हम ट्वेल्थ क्लास के पहले चैप्टर विलयन को शुरू करने जा रहे हैं। विलयन को अंग्रेजी में solutions कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहला चैप्टर विलयन। सबसे पहले हम विलयन की डेफिनेशन, परिभाषा को समझते हैं। क्या होता है विलयन? दो या दो से अधिक पदार्थों का, कितने? दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण विलयन कहलाता है। अब ये समांगी मिश्रण क्या होता है, इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। हम घर पर शरबत बनाते हैं तो हमें किसकी किसकी ज़रूरत पड़ती है? हमें ज़रूरत पड़ती है चीनी की, और चीनी को किसमें घोलते हैं? पानी में घोलते हैं। और जब हम चीनी को पानी में घोलते हैं तो शरबत बन जाता है। क्या बन जाता है? शरबत। अब जब शरबत बन जाता है तो क्या उसमें चीनी दिखाई देती है? बताइए। नहीं दिखाई देती है ना। उसमें सिर्फ क्या दिखाई देता है? लिक्विड दिखाई देता है, द्रव। कौन सी अवस्था दिखाई देती है? द्रव। सिर्फ और सिर्फ द्रव अवस्था दिखाई देती है। जबकि चीनी किस अवस्था में थी? ठोस अवस्था में। पानी किस अवस्था में था? द्रव अवस्था में। चीनी थी सॉलिड, पानी था लिक्विड। और जब शरबत बन गया तो वो भी हमें कैसा दिख रहा है? लिक्विड दिख रहा है, उसमें सॉलिड नहीं दिख रहा है। इसका सीधा मतलब हुआ कि जब हमें सिर्फ एक प्रावस्था दिखाई दे, एक ही अवस्था दिखाई दे, ठीक है, हम दो चीजें मिलाएं, तीन चीजें मिलाएं, वो घुलने के बाद, आपस में मिलने के बाद, मिश्रण बनने के बाद सिर्फ हमें एक ही दिखाई दे, उसमें दूसरा दिखाई ना दे। इसे हम इस तरह से कह सकते हैं कि विलयन में विलेय के कण दिखाई ही ना दें, विलयन में विलेय के कण दिखाई ही ना दें। अब ये विलेय क्या हो गया? जिसको हम घोलते हैं उसे बोला जाता है विलेय। जिसको हम घोलते हैं, हमने किसको घोला? चीनी को घोला, तो चीनी हो गई विलेय। किसमें घोला? पानी में। तो जिसमें घोलते हैं उसे कहते हैं विलायक। पानी में घोलते हैं, किसको घोलते हैं? चीनी को। तो चीनी हो गई विलेय, घुलने वाली, घोलने वाला पानी हो गया विलायक, और इसके बाद जो बना वो बना विलयन। और विलयन क्या है? एक मिश्रण है। कैसा मिश्रण है? समांगी मिश्रण है। और समांगी की कहानी साफ सुथरी है कि जिसमें विलेय के कण दिखाई ना दे, अर्थात सिर्फ एक प्रावस्था दिखाई दे। ठीक है, चीनी ठोस थी, पानी द्रव था, शरबत बना वो भी कैसा था? द्रव, उसमें हमें ठोस दिखाई नहीं दिया।
तो ऐसा विलयन जिसमें हमें विलेय के कण दिखाई नहीं देते हैं, एक ही प्रावस्था दिखाई देती है, उसे हम समांगी मिश्रण कहते हैं। और यहाँ पर जो भी हम पढ़ेंगे वो कैसे मिश्रण पढ़ेंगे? समांगी मिश्रण पढ़ेंगे। इसीलिए परिभाषा में लिखा गया था, दो या दो से अधिक पदार्थ का समांगी मिश्रण विलयन कहलाता है, क्योंकि इसमें हमें विलेय के कण दिखाई नहीं देते हैं। समांगी मिश्रण का अर्थ हुआ जहाँ पर प्रावस्था सिर्फ एक हो, जैसा कि चीनी को पानी में घोलने के बाद हमें ठोस प्रावस्था नहीं दिखाई दे रही है, सिर्फ द्रव प्रावस्था दिखाई दे रही है। ठीक है, उदाहरण चीनी का जल में विलयन शरबत हो गया। ऐसे ही हम जब नमक को जल में घोलते हैं तो पानी नमकीन तो हो जाता है, लेकिन हमें नमक दिखना बंद हो जाता है। नमक जल में पूर्णतया घुल गया है और ये विलयन समांगी हो गया है, ये मिश्रण समांगी हो गया है। तो विलयन कैसा होता है? समांगी मिश्रण होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक और बात ध्यान रखने वाली है कि समांगी विलयन के अवयव कंपोनेंट्स जो हैं पूरे विलयन में एक समान रूप से वितरित होते हैं, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। इसीलिए समांगी मिश्रण के संगठन, जिसे हम कंपोजिशन बोलते हैं, एवं गुण सभी जगह एक समान यूनिफॉर्म होते हैं। इसे इस तरह से समझ सकते हैं जैसे हम कोल्ड ड्रिंक लेते हैं, कोल्ड ड्रिंक भी तो एक विलयन ही है। तो कोल्ड ड्रिंक में यदि हम चार लोगों को कोल्ड ड्रिंक दें तो क्या उसकी मिठास अलग-अलग होती है? नहीं ना। जैसी मिठास पहले में होगी वैसी मिठास दूसरे में होगी, कोई ना कम मीठा होगा ना कोई ज़्यादा मीठा होगा। यही बात यहाँ पे बताई गई है कि समांगी मिश्रण के संगठन, कंपोजिशन एवं गुण सभी जगह एक समान होते हैं। अभी हमने बताया था जिसमें घोला जाता है, पानी में चीनी को घोला तो पानी क्या हो गया? विलायक। विलयन में सामान्यतः जो पदार्थ अधिक मात्रा में उपस्थित होता है, किस मात्रा में अधिक होता है? उपस्थित होता है, अधिक मात्रा में उपस्थित होता है। पानी ज़्यादा होता है, चीनी कम होती है, पानी में घोला गया है, इसीलिए पानी को विलायक कहते हैं। और विलायक ही कौन? विलायक ही विलयन की भौतिक अवस्था निर्धारित करता है। पानी ज़्यादा था, पानी द्रव था, चीनी ठोस थी। जब घुल के विलयन तैयार हुआ तो विलयन की भौतिक अवस्था कैसी थी? द्रव थी।
इसका सीधा मतलब हुआ कि विलायक ही विलायक ही ये बताएगा, निर्धारित करेगा कि विलयन की भौतिक अवस्था कैसी होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। विलेय, विलयन में जो पदार्थ कम मात्रा में उपस्थित होता है, या फिर हम जिसको कहेंगे घोला जाता है, ठीक है, वह विलेय कहलाता है। क्या कहलाता है? विलेय कहलाता है। जो घुलता है वो कम मात्रा में होता है, उस पदार्थ को हम क्या कहते हैं? विलेय। तो फिर से एक बार बोलेंगे, विलयन में जो पदार्थ कम मात्रा में उपस्थित होता है, उपस्थित रहता है, विलेय कहलाता है। किसी भी विलयन में विलेय एक भी हो सकता है और एक से अधिक भी हो सकता है। इसका एक उदाहरण देख लेते हैं कि जब हम चीनी और नमक दोनों को एक साथ पानी में घोलेंगे तो क्या होगा? विलायक तो एक ही है, लेकिन घुला कौन कौन है? चीनी भी घुली है और नमक भी घुला है। ठीक है, तो विलेय एक भी हो सकता है और विलेय एक से अधिक भी हो सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर विलेय का कुछ, विलेय के कुछ और उदाहरण ले लेते हैं। चीनी तथा जल के विलयन में चीनी की मात्रा कैसी होगी? कम होगी। जल की मात्रा कैसी होगी? अधिक होगी। तो जिसकी मात्रा कम होगी वो होगा विलेय, तो चीनी हो गई विलेय। और जिसकी मात्रा अधिक हो गई, क्या हो गई? अधिक। अधिक किसकी है? जल की, तो जल हो गया विलायक। जल क्या हो गया? विलायक। ठीक है, तो जिसकी मात्रा विलयन में कम होती है, जिस पदार्थ की मात्रा विलयन में कम होती है उसे कहते हैं विलेय, और जिसकी मात्रा ज़्यादा होती है उसे कहते हैं विलायक। जिसकी मात्रा ज़्यादा होगी वही विलयन की भौतिक अवस्था का निर्धारण करेगा। आगे बढ़ते हैं। द्विअंगी विलयन, बाइनरी सॉल्यूशन। द्विअंगी मतलब दो ही अंग हो, ठीक है, जिसमें केवल दो अवयव हो, दो पदार्थ हो, ठीक है, एक विलेय हो और दूसरा विलायक हो। ऐसे विलयन को हम क्या कहेंगे? द्विअंगी विलयन कहते हैं। तो विलयन जिसमें केवल दो अवयव, एक विलेय तथा दूसरा जो होगा क्या होगा? विलायक उपस्थित हो, द्विअंगी विलयन बाइनरी सॉल्यूशन कहलाता है। उदाहरण के लिए नमक और जल का विलयन, सिरका लेते हैं, सिरका और जल का विलयन, ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन का विलयन। अभी तक हमारे दिमाग में यही होगा कि विलयन में एक द्रव अवस्था होगी और एक ठोस अवस्था होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। विलयन ठोस का ठोस में भी बनता है, विलयन द्रव का द्रव में भी बनता है, विलयन कई तरह से बनते हैं, विलयन गैस का गैस में भी बनता है। लेकिन हम अमूमन जो देखते हैं हम वैसे ही मानते हैं। हम क्या मानते हैं कि एक द्रव अवस्था होगी, जैसे पानी होगा एक, और दूसरा क्या होगा, ठोस होगा या फिर द्रव होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
विलयनों के प्रकार, टाइप्स ऑफ solutions. विलयन के घटक को, कौन घटक होता है विलयन का? विलेय और विलायक की भौतिक अवस्था के आधार पर। विलेय और विलायक की जो भौतिक अवस्था है वो कैसे दिखते हैं, ठोस हैं, द्रव हैं, गैस हैं, के आधार पर विलयनों को निम्नलिखित तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है। मैंने अभी आपसे बोला था कि सिर्फ द्रव में ही हम द्रव को या ठोस को नहीं घोलेंगे, कई तरह के और विलयन होते हैं। तो पीछे अभी हमने एक चीज़ पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी कि विलायक भौतिक अवस्था का निर्धारण करेगा, क्योंकि विलायक की मात्रा ज़्यादा होती है, ठीक है। इस आधार पर विलयन कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। पहला विलयन है गैसीय विलयन, दूसरा विलयन है द्रव विलयन और तीसरा विलयन है ठोस विलयन। देखिए विलयन हो गए अब तीन प्रकार के, और प्रत्येक प्रकार के तीन तीन प्रकार और आने वाले हैं। देखते हैं कैसे। सबसे पहला विलयन है गैसीय विलयन, गैसीयस सॉल्यूशन। विलयन जिसमें विलायक गैसीय अवस्था में होता है। विलायक ही विलयन की भौतिक अवस्था का निर्धारण करता है। विलायक हमने क्या ले लिया? गैस को। अब हम गैस में घोलने जा रहे हैं, ठीक है। किसको घोलेंगे? जब हम गैस में गैस को घोलेंगे तो इसे बोलेंगे हम गैस गैस विलयन। मैंने बोला था अभी कि अभी हमने पीछे पढ़े हैं तीन प्रकार, और इन तीन प्रकार में प्रत्येक के तीन तीन प्रकार होंगे। कैसे होंगे वही हम देखने वाले हैं। गैस विलायक है और उसमें अगर विलेय भी गैस हो तो ऐसा विलयन गैस गैस विलयन होगा। दूसरा, गैस में किसको घोलेंगे? द्रव में, तो ऐसे विलयन को बोलेंगे द्रव गैस विलयन। और इसके बाद गैस में किसको घोलेंगे? ठोस को घोलेंगे, और ऐसे विलयन को बोलेंगे गै-, ठोस गैस विलयन। इनकी परिभाषा को उदाहरण सहित समझते हैं। पहला विलयन जो हमने गैस विलायक में बनाया था वो कौन सा था? गैस गैस विलयन। गैसीय विलयन जिसमें विलेय तथा विलायक दोनों गैसीय अवस्था में हो, विलेय भी गैस हो विलायक भी गैस हो, ऐसा मिश्रण क्या कहलाता है? गैस गैस विलयन, ठीक है। और ये कैसा होगा? समांगी होगा, ठीक। ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन गैस का मिश्रण, ऑक्सीजन गैस और नाइट्रोजन गैस को मिला देंगे तो जो विलयन बनेगा वो कैसा हो जाएगा?
गैस गैस विलयन होगा। ऑक्सीजन गैस तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैस का विलयन, जब ऑक्सीजन गैस और कार्बन डाइऑक्साइड को मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा? जाहिर सी बात है विलयन जो बनेगा वो बन जाएगा गैस गैस विलयन। आगे बढ़ते हैं, द्रव गैस विलयन। अब इस बार द्रव हो गया विलेय और विलायक हो गया गैस, तो गैसीय विलयन जिसमें विलेय द्रव अवस्था, घुलने वाला कौन है? द्रव। किसमें घोला जाएगा? घोलने वाला विलायक है गैस। विलेय द्रव अवस्था में हो तथा विलायक गैसीय अवस्था में हो, द्रव गैस विलयन कहलाता है। क्लोरोफॉर्म द्रव अवस्था में होता है, नाइट्रोजन गैस अवस्था में होती है। इन दोनों का मिश्रण जो है वो कहलाएगा द्रव गैस विलयन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठोस गैस विलयन, इसका मतलब है ठोस इस बार विलायक है, सॉरी ठोस इस बार विलेय है। तो गैसीय विलयन जिसमें विलेय ठोस अवस्था में हो, विलेय किस अवस्था में हो? ठोस अवस्था में, तथा विलायक गैसीय अवस्था में हो। विलेय किस अवस्था में है? ठोस में है, और विलायक किस अवस्था में है? गैस अवस्था में है। ऐसा विलयन कहलाता है ठोस गैस विलयन। उदाहरण के लिए कपूर ठोस अवस्था में हो और नाइट्रोजन गैस अवस्था में हो, इन दोनों को मिलाने पर, कपूर को नाइट्रोजन गैस में मिलाने पर जो विलयन बनेगा उसे हम बोलेंगे द्रव गैस विलयन। ठीक, अब बारी आती है द्रव विलयन की। इस बार जो विलायक है हमारा वो द्रव अवस्था में होगा, जैसे कि हम आमतौर पे विलयन को देखते हैं, ये सामान्यतः देखे जाते हैं। ठीक है, पानी में किसको घोलते हैं? चीनी को घोलते हैं। इसी प्रकार के विलयन जो हैं वो सब किस में चले जाते हैं? द्रव विलयन में। तो परिभाषा क्या हुई? विलयन जिसमें विलायक द्रव अवस्था में होता है द्रव विलयन कहलाते हैं या द्रव विलयन कहलाता है। द्रव विलयन विलेय के अनुसार जैसा विलेय होगा फिर से उसे तीन भागों में बांट देंगे। तो पहला है गैस विलेय होगा, द्रव विलायक होगा, गैस द्रव में घुली होगी। दूसरा होगा ठोस विलेय होगा, घुलने वाला होगा, द्रव घुलने वाला होगा। ठीक, तीसरा द्रव घुलने वाला होगा और द्रव ही घुलने वाला होगा। इनकी डेफिनेशंस देख लेते हैं। गैस द्रव विलयन, इसका मतलब हुआ कि विलयन जिसमें विलेय हो गैस, विलेय क्या हो? गैस अवस्था में हो, तथा विलायक किस अवस्था में हो? द्रव अवस्था में हो, गैस द्रव विलयन कहलाता है। उदाहरण के लिए जल में ऑक्सीजन का विलयन, जल में ऑक्सीजन घुली होती है तो ये विलयन हमारा हो गया गैस द्रव विलयन।
अब बारी आती है ठोस द्रव विलयन की। विलयन जिसमें विलेय ठोस अवस्था में हो, चीनी, नमक, ये सब किसमें घुले होते हैं? पानी में घुले होते हैं, बस वही विलयन है। विलेय ठोस अवस्था में हो और विलायक जो है वो द्रव अवस्था में हो, ऐसा विलयन ठोस द्रव विलयन कहलाता है और ये हम आमतौर पर देखते हैं। चीनी तथा जल का विलयन, नमक तथा जल का विलयन इसके उदाहरण हैं। आगे बढ़ते हैं, द्रव द्रव विलयन। इस बार क्या है? द्रव द्रव में घुला है, ठीक है। तो विलयन जिसमें विलेय तथा विलायक दोनों ही द्रव अवस्था में हो, ऐसा विलयन कहलाता है द्रव द्रव विलयन, ठीक है। उदाहरण, सिरका लेते हैं, उसको जल में घोल देते हैं, तो सिरका और जल का विलयन जो बना वो द्रव द्रव विलयन हुआ। एथिल अल्कोहल जिसको शराब बोलते हैं, और जल का विलयन भी द्रव द्रव विलयन का ही उदाहरण है। अब अगले प्रकार के विलयन पे आते हैं, ठोस विलयन। सुनने में बड़ा अलग लग रहा है कि ठोस का भी विलयन बनता होगा। परिभाषा को देखते हैं। विलयन जिसमें विलायक ठोस हो, विलायक क्या हो? ठोस अवस्था में हो, को क्या कहते हैं? ठोस विलयन कहा जाता है। ठोस विलयन को भी पुनः तीन भागों में बांटा गया है। ठोस विलेय हो, ठोस विलायक हो, गैस विलेय हो, ठोस विलायक हो, और द्रव विलेय हो और ठोस विलायक हो। उदाहरण के साथ इन विलयनों के प्रकार को समझते हैं। पहला है ठोस ठोस विलयन। विलयन जिसमें विलेय तथा विलायक, घुलने वाला और घोलने वाला, दोनों ही ठोस अवस्था में हो, ठोस ठोस विलयन कहलाता है। जैसे तांबा जो होता है, ठीक है, तांबा और सोना, इन दोनों का विलयन किस प्रकार का है? ठोस ठोस विलयन। जिंक तथा लोहे का विलयन, ऐसे ही तांबा तथा जिंक का विलयन जिसे कांसा भी बोलते हैं, वो भी इसका एक उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं, गैस ठोस विलयन। गैस ठोस में घुली हुई है तो ऐसे विलयन को हम क्या कहते हैं? गैस ठोस विलयन। विलयन जिसमें विलेय गैस हो, गैस अवस्था में हो, और विलायक जो है वो किस अवस्था में हो? ठोस अवस्था में हो, गैस ठोस विलयन कहलाता है। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन गैस पैलेडियम में विलय हो जाए तो ऐसे विलयन को हम कहेंगे कैसा विलयन? गैस ठोस विलयन। हाइड्रोजन का पैलेडियम में विलयन क्या है? इसका उदाहरण है। अगला है द्रव ठोस विलयन। द्रव घुला होगा ठोस में, आज तक पढ़ा है, द्रव में ठोस घुलता है, ये विलयन है, द्रव घुला है ठोस में, जस्ट उल्टा है। विलयन जिसमें विलेय द्रव अवस्था में हो तथा विलायक ठोस अवस्था में हो, द्रव ठोस विलयन कहलाता है। पारा सोडियम के साथ जब विलयन बनाता है तो उसे सोडियम अमलगम कहा जाता है। ठीक है, पारा जिस भी धातु के साथ विलयन बनाएगा उसे उसका अमलगम बोल देंगे। तो पारा तथा सोडियम का विलयन, जिसे अमलगम भी कहते हैं, द्रव ठोस विलयन का उदाहरण है। ऐसे ही पारा और जिंक का विलयन भी जिंक अमलगम कहलाएगा। यह भी एक द्रव ठोस विलयन का उदाहरण होगा। ठीक है, तो अब आप पूरी तरह से विलयन कितने प्रकार के थे और उनके भी कितने प्रकार है ये समझ चुके हैं। इसको अब एक टेबल के माध्यम से समझते हैं। पहला है जो हमने पढ़ा है उसी की ये समरी है, समरी को समझते हैं। विलयन का नाम है गैसीय विलयन। विलेय कौन है? गैस। विलायक कौन है? गैस। गैसीय विलयन उन विलयनों को कहते हैं जिसमें विलायक जो है वो गैस अवस्था में होगा और यही विलयन की अवस्था का भी निर्धारण करेगा। तो गैसीय विलायक में अगर गैस ही घुली हो तो ये विलयन हो जाएगा गैस गैस विलयन। उदाहरण के लिए ऑक्सीजन गैस का नाइट्रोजन गैस में मिश्रण। फिर इस बार द्रव गैस में घुला है तो इसे कहेंगे द्रव गैस विलयन, और इसका उदाहरण था क्लोरोफॉर्म नाइट्रोजन गैस में घुला हो। इस प्रकार का विलयन द्रव गैस विलयन कहलाता है। इसका अंतिम प्रकार है ठोस घुला होगा गैस में। ठोस किसमें घुला होगा? गैस में। इस विलयन को हमने क्या पढ़ा था? ठोस गैस विलयन। कपूर का नाइट्रोजन गैस में विलयन इसका उदाहरण है। अगला प्रकार क्या है विलयन का जो हमारे, वो है द्रव विलयन। द्रव जो है वो विलायक है और बाकी इसमें घुलेंगे। तो द्रव में कौन घुलेगा? गैस। गैस जब द्रव में घुलती है तो इस विलयन को बोलते हैं गैस द्रव विलयन। और इससे पहले अभी हमने इसका उदाहरण दिया था, क्या है? जल में ऑक्सीजन गैस घुली हो तो ये गैस द्रव विलयन का उदाहरण है। द्रव में द्रव घुला हो, जाहिर सी बात है, पानी में शराब घुली हो, नींबू का रस जो है वो जल में घुला हो, सिरका जल में घुला हो, ये किस प्रकार के विलयन के उदाहरण हैं? द्रव द्रव विलयन के उदाहरण हैं। आगे बढ़ते हैं, ठोस घुला होगा द्रव में। कौन घुला होगा? ठोस घुला होगा द्रव में, तो ये हो जाएगा ठोस द्रव विलयन, जैसे कि नमक का जल में विलयन, चीनी का जल में विलयन, इसके उदाहरण है, और ये हो जाएगा ठोस द्रव विलयन। अंत में हमारा है ठोस विलयन, इसमें विलायक ठोस होगा। देखिए अभी तक विलायक द्रव था, अब हमको दो और प्रकार के विलायक मिल गए। कौन कौन? गैस भी विलायक हो सकता है और ठोस भी विलायक होगा। इस बार ठोस विलायक है और ठोस में गैस घुली है, तो इस विलयन को क्या कहेंगे? ठोस गैस ठोस विलयन। उदाहरण होगा हाइड्रोजन गैस का पैलेडियम में विलयन। द्रव का ठोस में विलयन क्या हो जाएगा? द्रव ठोस विलयन। उदाहरण है पारा का सोडियम के साथ विलयन, सोडियम अमलगम, पारा का जिंक धातु के साथ विलयन, जिंक अमलगम। और अंतिम इसका है ठोस का ठोस में विलयन। इसमें ज़्यादातर हमें मिश्र धातुएं प्राप्त होती हैं। इसका एक उदाहरण है तांबा तथा सोने का विलयन, तांबा तथा जिंक का विलयन, जिंक तथा लोहे का विलयन। ये सब ठोस ठोस विलयन के उदाहरण हैं। आज आपने ये जाना विलयन क्या होता है, द्विअंगी विलयन क्या होता है, विलेय क्या होता है, विलायक क्या होता है, विलयन कितने प्रकार के होते हैं, और आप इसे अपने नोट्स में प्रॉपर तरह से लिखेंगे ऐसी उम्मीद रखते हुए आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगली क्लास में हम इसके आगे का जानेंगे। तो मिलते हैं विलयन चैप्टर की अगली क्लास में। Thank you.